Hello guys, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों से होम रेमेडी शेयर करूँगी जिससे हमारे घर में मच्छर कभी नहीं लगे और हम लोग सुकून से सोएँ। तो आजकल गर्मी का सीज़न आ गया, समर के सीज़न में मच्छर बहुत लगते हैं और परेशानी बहुत बढ़ जाती है। तो उसके लिए मैं क्या की हूँ, एक ये रिफ़िल मेरे पास खाली था, मच्छर मारने वाला जो लिक्विड आता है उसी का ये रिफ़िल था, तो मैं इसमें से इसी में बनाऊँगी आज अपना होम रेमेडी। और आप लोगों को यूज करने के लिए मैं ज़रूर बोलूँगी यूज करिए, क्योंकि मैं एक बार यूज कर चुकी हूँ और दूसरे बार के लिए बना रही हूँ। तो सबसे पहले कोई भी प्रोडक्ट मैं बनाती हूँ तो पहले अपने यूज करती हूँ और जब मुझे फ़ायदा होता है तो मैं अपने दोस्तों से शेयर करती हूँ। तो देखिए ये मेरे पास खाली बॉटल पड़ा हुआ था, इसी में मैं आज होम रेमेडी बनाऊँगी जिससे हम लोग के घर का मच्छर भी भाग जाए और हम लोग सुकून और चैन का नींद भी सोएँ। तो ये मेरे पास रिफ़िल का डिब्बा जो पड़ा हुआ है, इसी से मेरा काम हो जाएगा। तो मैं पूजा रूम में जो कपूर यूज करती हूँ इसी डिब्बे में रखती हूँ, तो उसी में से मैं दो टिकिया लूँगी कपूर का और बनाऊँगी ये होम रेमेडी, जिससे हम लोग के घर का मच्छर भाग जाए और हम लोग चैन के नींद से सोएँ और बजट फ्रेंडली हो। तो देखिए ये दो टिकिया है, इसको मैं पहले मैश करूँगी। तो इसके लिए मुझे चाहिए एक पेपर, तो इसको पेपर पर रख करके इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। ये आसानी से मैश हो जाता है। इसको थोड़ा सा बस ऐसे करिए और ये मैश होकर के पाउडर में बदल जाता है। तो इसको पाउडर बना लेते हैं और पाउडर बना करके इसे रिफ़िल के डिब्बे में मैं भर दूँगी। तो इसमें होल होता है, आप चाहें तो उजला वाला निकाल करके अच्छे से इसमें भर सकती हैं, लेकिन मुझे लगा कि नहीं उजला वाला नहीं निकालेंगे, फिर भी मेरा इसमें होल है उससे मेरा ये पाउडर जो है कपूर का अंदर चला जाएगा। तो मैं इसमें पहले भर दूँगी और भर करके ये बनाऊँगी। बहुत आसानी से बनने वाला है। वैसे भी कोई भी हम लोग मच्छर वाला लिक्विड ख़रीदेंगे तो रिफ़िल तो कम से कम अस्सी पचासी रुपया से कम का तो कोई नहीं होता है। लेकिन आप लोगों को तो पता है मैं हर काम में अपना बजट देखती हूँ। तो मैं इसमें पहले कपूर भर देती हूँ और बनाती हूँ। ये मुश्किल से एक रिफ़िल बनाने में आपको तीस चालीस रुपये खर्च होंगे और ये बन करके रेडी हो जाएगा और चैन सुकून का नींद आप लीजिएगा। तो देखिए इसमें पूरे कपूर का जो पाउडर था मैं इस होल से इसको अंदर कर दी हूँ, इसे डिब्बे में भर दी हूँ बॉटल में। और इसमें अब मैं डालूँगी तारपीन के तेल। तारपीन के तेल आप कहीं से भी ख़रीद सकती हैं, जैसे आपको पेंट के जो शॉप होते हैं, पेंट के डिब्बे जो मिलते हैं, वहाँ भी ये तारपीन के तेल मिल जाते हैं। लेकिन मैं इसको आयुर्वेदिक शॉप से ली हुई हूँ तो मुझे वहाँ मिल गया और मैं इसको इसमें ये तारपीन के तेल को इस कपूर में डाल करके और मिक्स कर दूँगी और मेरा ये मच्छर मारने वाला लिक्विड होम रेमेडी बन करके रेडी हो जाएगा।
तो मैं ये दूसरा बॉटल बना रही हूँ। एक बॉटल बना करके मैं अपने घर में यूज़ की हूँ। मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है, एक भी मच्छर नहीं लगते हैं और कपूर के भीनी भीनी खुशबू मेरे रूम में हमेशा बना रहता है तो इससे मुझे बहुत सुकून मिलता है, बहुत अच्छे से मैं सो पाती हूँ। और बच्चे भी बोलते हैं, मम्मी क्या लगाई हैं, बहुत खुशबू आ रहा है। तो मुझे बहुत सुकून मिला कि भाई ये तो चीज़ आप लोगों से शेयर ज़रूर करना चाहिए। तो देखिए मैं इसमें तारपीन के तेल भर दी हूँ और ये जो लंबा वाला होता है ना, उसको मैं इसमें आराम से लगा दूँगी। आराम से ये निकल जाता है और आराम से लग भी जाता है। बस इसको दो तीन बार ऐसे ऐसे करिए और ये लग करके रेडी हो जाएगा। और बन करके हमारा ये रिफ़िल देखिए रेडी हो गया। तो देखिए जहाँ हम लोग अस्सी पचासी रुपये में एक रिफ़िल ख़रीदते हैं, वहाँ हम लोग का दो रिफ़िल तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये हो गया रेडी। अब इसको किसी भी स्विच बोर्ड में लगा दीजिए, ऑन कर दीजिए और सुकून से सोइए। एक मच्छर भी नहीं लगेंगे और कपूर की भीनी भीनी खुशबू आपके रूम में हमेशा बिखरा रहेगा और सुकून से सोइए। और आपको अगर फ़ायदा हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके और अपने दोस्तों से मेरे वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और मुझे लाइक करिएगा, सब्सक्राइब। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ऐसे ऐसे होम रेमेडी मैं आप लोगों को देती रहूँगी और आप लोग मेरे साथ इंजॉय करिए इस रिफ़िल को और खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।